हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए क्लास इलेवेंथ का चैप्टर फोर जलवायु के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर लेकर आया हूं, जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इस तरह के महत्वपूर्ण वीडियो मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले आपके सामने क्वेश्चन है कि जलवायु किसे कहते हैं। जब हम बात जलवायु की कर रहे हैं तो सबसे पहले इसका अर्थ समझ लेना चाहिए। तो जलवायु किसी बड़े क्षेत्र में 30 साल से अधिक समय के मौसम या वायुमंडल की विशेषताओं के औसत को जलवायु कहते हैं। मौसम एक दिन में कई बार बदल सकता है, घंटों में भी बदल सकता है, लेकिन जलवायु सालों साल क्षेत्र में एक ही समान रहती है। या इसे हम फिर इस तरह से भी समझ सकते हैं कि किसी स्थान की दिन प्रतिदिन की वायुमंडलीय दशा को मौसम कहते हैं। सुबह अलग होता है और शाम को अलग, ऐसा मौसम उसे मौसम कहते हैं। और मौसम के ही दीर्घकालिक औसत को, लंबे समय तक जो औसत निकलता है उसे जलवायु कहा जाता है। मौसम व जलवायु दोनों के तत्व समान ही होते हैं, जैसे तापमान, वायु दाब, आर्द्रता इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानसून में विच्छेद किसे कहते हैं या मानसून विच्छेद से आप क्या समझते हो? तो मानसून में विच्छेद जब पवने दो सप्ताह या इससे अधिक अवधि के लिए वर्षा करने में असफल रहती हैं तो वर्षा काल में शुष्क दौर यानी सूखा आ जाता है, इसे मानसून का विच्छेद कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? तो भारत में सबसे ठंडा स्थान द्रास, न्यूनतम तापमान जिसका माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस है। अगला प्रश्न है कि भारत, पश्चिम भारत में शीतकालीन वर्षा का क्या कारण है? तो शीतकालीन वर्षा पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानसून पूर्व का वह कौन सा स्थानीय तूफान है जो कहुआ की कृषि के लिए उपयोगी होता है? तो इसे फूलों वाली बौछार या चेरी ब्लॉसम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब सूर्य दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा पर सीधा चमकता है।
तब क्या होता है? तो उत्तरी पश्चिमी भारत में तापमान कम होने के कारण उच्च वायु दाब विकसित हो जाता है, इसका यह असर होता है। नेक्स्ट है कि जेट प्रवाह क्या है या जेट प्रवाह से आप क्या समझते हैं? तो क्षोभ मंडल में भूपृष्ठ के लगभग 12 किलोमीटर, कितना? 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर क्षैतिज दिशा में देर से गति से चलने वाली, तेज गति से चलने वाली वायु धारा को जेट प्रवाह कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि जाड़े के आरंभ में तमिलनाडु के तटीय प्रदेशों, जाड़े के आरंभ में तमिलनाडु के तटीय प्रदेशों में वर्षा किस कारण होती है? तो यह होती है उत्तर पूर्वी मानसून के कारण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में कौन सा स्थान सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है, यानी सबसे ज़्यादा भारत में वर्षा होती है? तो यह है मौसिनराम, जो मेघालय में है। यह भारत में नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बारिश मौसिनराम में होती है। कोपेन द्वारा भारत के जलवायु वर्गीकरण के क्या आधार हैं? किस आधार पर कोपेन ने जलवायु का वर्गीकरण किया है? तो तापमान एवं वृष्टि के मासिक मान को आधार मानकर तापमान जलवायु का वर्गीकरण किया है। कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार भारत में एएस प्रकार की जलवायु कहाँ पाई जाती है? तो एएस प्रकार की जलवायु कोरोमंडल तट पर पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि केरल व तटीय कर्नाटक में मानसून पूर्व की स्थानीय तूफानी वर्षा को क्या कहा जाता है और यह वर्षा आमों को जल्दी पकने में सहायता करती है, तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं आम्रवृष्टि या आम्र वर्षा के नाम से इसे जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि असम और पश्चिम बंगाल में बैसाख के महीने में शाम को चलने वाली भयंकर व विनाशकारी वर्षायुक्त पवनें क्या कहलाती हैं? तो इन्हें काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है या कहते हैं। उत्तरी मैदान में पंजाब में बिहार तक चलने वाली शुष्क गर्म वायु वह पीड़ादायक पवनें होती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें लू के नाम से जाना जाता है, लू कहते हैं।
अगला प्रश्न है कि जलवायु प्रदेश क्या होते हैं या किसे कहते हैं? तो जलवायु प्रदेश उस भूभाग को कहते हैं जहाँ जलवायु के तत्वों के संयुक्त प्रभाव से जलवायु की एक जैसी दशाएं पाई जाती हैं, एक जैसी समान दशा पाई जाती है, उसे जलवायु प्रदेश के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि शीत ऋतु के आरंभ, जो शीत ऋतु शुरू होती है उस समय तमिलनाडु के तटीय प्रदेशों में वर्षा किस कारण से होती है? तो वह वर्षा उत्तरी पूर्वी मानसून के कारण होती है। नेक्स्ट है कि हरित गृह गैस या इन्हें ग्रीन हाउस गैस के नाम से भी जाना जाता है, ये कौन सी हैं? तो यह है carbon dioxide, CO two gas, nitrous oxide gas, N two O, methane, C H four और हाइड्रोक्लोरो कार्बन और ओजोन गैस। ये ग्रीन हाउस या हरित गृह गैस के नाम से जानी जाती हैं या हैं ये। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण पद्धति का कौन सा आधार है? तो कोपेन का वही है तापमान तथा वर्षण का मासिक मान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की जलवायु कौन सी है या किस तरह की है? तो भारत की जलवायु है वो मानसूनी है, मानसूनी प्रकार की जलवायु है। अगला क्वेश्चन है कि मानसून प्रस्फोट से आप क्या समझते हैं या इसका क्या तात्पर्य है या किसे कहते हैं? तो आर्द्रता यानी नमी से लदी हुई पवनें जब अत्यधिक भारी हो जाती हैं तो अपनी अधिक नमी को अत्यधिक गर्जन के साथ छोड़ती हैं, यानी गर्जन के साथ वर्षा होती है जो मूसलाधार वर्षा के रूप में धरातल पर पहुंचती है। यह वर्षा इतनी अधिक होती है, बहुत तेज होती है कि कुछ ही घंटों में एक विस्तृत क्षेत्र को बाढ़ग्रस्त या बाढ़कृत कर देती है। बाढ़ ही पानी ही पानी हो जाता है। दक्षिणी पश्चिम मानसून द्वारा वर्षा अकस्मात ही शुरू हो जाती है। मानसून के इस अकस्मात आरंभ को ही मानसून प्रस्फोट कहते हैं या इसके नाम से जाना जाता है। तो इस तरह से आज जो क्वेश्चन आपके सामने लाए हैं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं और आशा है कि ये आपको पसंद आएंगे और आपके लिए ये उपयोगी सिद्ध होंगे। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा वीडियो को लाइक करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाएं, जिससे आपको इस तरह की महत्वपूर्ण वीडियो मिलती रहे। और अपने दोस्तों को शेयर करना न भूलें, जिससे वो भी इसका लाभ उठा सकें।
मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं और thank you for watching my video. Have a nice day.